राधे राधे फ्रेंड्स, momos तो आजकल सबकी पसंद हो गई है और बच्चों की, बड़ों की, सभी की मतलब पहली पसंद हो गई है momos. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ momos की एक ऐसी रेसिपी जिसमें हम सूजी, आटा, मैदा, बेसन किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करेंगे और बहुत ही Healthy तरीके से इनको बनाकर तैयार करेंगे। तो आज के जो ये momos हैं ना, ये स्पेशली मैंने अपनी बेटी की डिमांड पर बनाए हैं, क्योंकि उसने इन्हें कहीं पर देखा था तो उसने कहा मम्मी इस तरीके के momos बनाइए। तो मैंने कहा चलो बना रही हूँ, तो आपके साथ भी कुछ Healthy सा शेयर करती हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और इसमें मैं डाल दूँगी तीन कप के लगभग पानी और इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच नमक। तो ये momos ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाले हैं और ऐसे momos आपने आज तक नहीं खाए होंगे, ये गारंटी है बिल्कुल। तो एक बार आप ज़रूर से इसे ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर पानी को मैंने बॉईल होने के लिए रख दिया है और तब तक मैंने यहाँ पर ले लिया था ये हाफ़ के जी पत्ता गोभी और ये बिल्कुल फ्रेश वाला लेना है आपको। तो इसके क्या करेंगे ना कि ऊपर के एक दो पत्ते जो ख़राब होते हैं उनको मैंने पहले ही अलग हटा दिया था और अब ना इस तरीके से सारे पत्तों को यहाँ पर हमें इसके अलग निकाल लेना है। तो कोशिश करिएगा कि पत्तों को आप इस तरीके से निकालें कि ये बहुत ज़्यादा टूटें बिखरे नहीं, मतलब सब पूरे पूरे पत्ते एक बार में ये निकल आए, क्योंकि हम इनका यूज़ कुछ अलग तरीके से करने वाले हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए मैंने इसके ना सभी पत्तों को निकाल लिया था। कुछ थोड़ा सा टूट भी गए थे निकलने में, लेकिन मैंने कोशिश करी थी कि ज़्यादातर मैं इसी तरीके से निकाल पाऊँ। और इधर पानी भी अच्छे तरीके से बॉईल होना शुरू हो गया था। अब हम क्या करेंगे ना कि इन सभी पत्तों को एक एक करके हम इस पानी में डाल देंगे। तो इस तरीके से ना इन्हें डालने से क्या होगा कि एक तो इन पे जो भी गंदगी है, जो भी कीड़े वगैरह हैं वो हट जाएंगे और दूसरे हमें ना इन्हें बिल्कुल सॉफ्ट होने तक बॉईल करना है, मतलब इनका सारा कच्चापन हमें यहीं पर ख़त्म करना है। तो इसे बॉईल करने में आपको डेढ़ से दो मिनट लगेगी और इसे हाई फ्लेम पर करना है। और इस तरीके से ना मैं फोक की हेल्प से धीरे-धीरे से इन पत्तों को नीचे करती जा रही थी। तो यहाँ पर देखिए सभी पत्ते लगभग बॉईल हो चुके थे और ये बिल्कुल नीचे इस तरीके से बैठ गए हैं और इनका ना कलर भी पूरी तरीके से चेंज हो गया है। तो अब यहाँ पर ना हम इन पत्तों को एक-एक करके पानी से निकाल लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से प्लेट में रखते जाएंगे। तो ये बिल्कुल अलग तरीके की रेसिपी है। मेरी बेटी ने मुझे बोला था कि मम्मा ये ना मैंने एक जगह देखी है और ये बहुत ज़्यादा Healthy है, मतलब ढेर सारी सब्जियों से बनकर तैयार होती है, तो आप इसे ज़रूर से बनाइए। तो मैंने सभी पत्तों को निकाल कर एक प्लेट में रख लिया था। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक पैन और इसमें मैं डाल दूँगी वन टीस्पून ऑयल। बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करना है इसमें। और इसके साथ ही जैसे ही ऑयल अच्छा सा गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। और जीरे को भी ना यहाँ पर बढ़िया सा चटकने देना है। और इसके साथ ही अब मैं इसमें डाल दूँगी एक प्याज, जिसको मैंने बारीक कट करके रखा था। और प्याज को हमें यहाँ पर भून लेना है। तो इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका हल्का सा कलर चेंज होने लगे इतना ही हमें इसे भून लेना है। इसके बाद मैंने लिया था एक गाजर, उसको भी मैंने बिल्कुल छोटा-छोटा कट कर लिया था। साथ ही एक लिया था शिमला मिर्च, इसको भी हमें काट लेना है। और अब इन सभी चीज़ों को ना यहाँ पर अच्छे से हमें भूनना है, मतलब थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा-थोड़ा इनका कलर चेंज होने लगे। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पत्ता गोभी। तो यहाँ पर मैंने दो कप के लगभग पत्ता गोभी लिया है और इसको भी बारीक काट कर लेना है। आपको ना सभी सब्जियों को बिल्कुल छोटा-छोटा काट लेना है। तो इस तरीके से क्या होता है ना कि हमारा जो फिलिंग बनती है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत अच्छी सी बनती है। तो यहाँ पर अब इन सभी सब्जियों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था। अब मैं इसमें डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच नमक, या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर डाल दी थी काली मिर्ची पाउडर और एक बड़ा चम्मच भर के मैंने इसमें डाला था सोया सॉस, जिससे कि इसमें ना एक अच्छा सा कलर आएगा। तो आपने देखा होगा कि ज़्यादातर जो चाइनीज़ फूड होते हैं ना उनमें सोया सॉस वगैरह होती है, तो उससे अच्छा सा इसका कलर आता है। और अब यहाँ पर मैंने डाल दी थी इसमें आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। तो ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, मतलब मेरे को ना थोड़ा सा तीखा बनाना था, तो आपको अगर नहीं करना है तो आप स्किप कर सकते हैं। और साथ ही एक बड़ा चम्मच भर के मैंने इसमें डाल दिया था विनेगर। और इसके साथ ही यहाँ पर अब हम डाल देंगे इसमें एक टमाटर। और अब इन सभी चीज़ों को ना हम अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि जो सब्जियाँ हैं ना वो अच्छे से फ्राई हो गई हैं, पूरी तरीके से इनका कलर चेंज हो गया है और सभी सब्जियाँ सॉफ्ट भी हो गई हैं। तो हमें ना इसे हाई फ्लेम पर तब तक पकाना था जब तक कि इसका सारा पानी सूख नहीं जाता। तो यहाँ सब्जियाँ अच्छे से ड्राई हो गई हैं, इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। और इधर हम कर लेते हैं अपनी तैयारी। तब तक सब्जियाँ भी थोड़ी ठंडी हो गई थी। तो जो पत्ते हमने बॉईल करके रखे थे ना पत्ता गोभी के, वो एक पत्ता इस तरीके से हम लेंगे और इसके ऊपर हम रखेंगे फिलिंग और इसे ना चारों साइड से हमें इस तरीके से फोल्ड करके एक अच्छी सी शेप दे देनी है। ये देखिए, तो आज हम जो मोमोज़ बना रहे हैं वो हम सिर्फ पत्ता मतलब वेजिटेबल्स के बना रहे हैं। उसमें हमने कोई भी आटा, सूजी, मैदा मतलब किसी भी तरीके का डो हमने यूज़ नहीं किया है।
तो यहाँ पर ना अब आपको दूसरा पत्ता ऐसे ही ले लेना है और उसके ऊपर भी ना आपको फिलिंग इस तरीके से रखनी है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने ना दो चम्मच फिलिंग इसमें डाली थी और पहले इसे दोनों साइड से फोल्ड करना है और फिर ऊपर मतलब नीचे से फोल्ड करके और इसे इस तरीके से तैयार करना है। तो यहाँ ना कितनी जल्दी जल्दी से ना ये हमारे मोमोज़ बनते जा रहे हैं और आप देख ही रहे होंगे कि कितना इजी है इसको बनाना, कोई बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं, बस पाँच से दस मिनट में ही ना आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं और इजीली कोई भी इनको बना सकता है। देखने में जितने टेस्टी लग रहे हैं, खाने में तो ना उससे भी ज़्यादा टेस्टी से, मतलब मैंने भी इनको पहली बार ही खाया था और मेरे घर में सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आए थे। तो यहाँ पर देखिए सभी हमारे भरकर तैयार हो गए हैं। अब यहाँ पर मैंने ना ले लिया है एक पैन और जिसमें मैं डाल दूँगी एक छोटा चम्मच ऑयल। तो आप चाहें तो इन्हें बिना ऑयल के भी बना सकते हैं, लेकिन क्या होता है ना कि पैन को हम थोड़ा सा ग्रीस कर लेते हैं ना, तो जो हमारे मोमोज़ हैं ना बहुत अच्छे से बनकर तैयार होते हैं। और इनको हमें ना बिल्कुल इसी तरीके से एक एक थोड़ा थोड़ा सा गैप करते हुए रखना है, जिससे कि हमें ना उलटने पलटने में ना बिल्कुल भी परेशानी ना हो। तो यहाँ देखिए एक बार में जितने मोमोज़ आने हैं ना उतने आपको इसमें रखने हैं। तो यहाँ छः मोमोज़ आ गए थे एक बार में, तो मैंने रख दिए। और अब इनको थोड़ा सा हम सिकने देंगे, उसके बाद ना इन्हें हमें पलट देना है। तो यहाँ पर अब मैं इनको पलट दूँगी और बस इसी तरीके से ना उलटते पलटते हुए हमें इन्हें दोनों साइड से एकदम बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। और आप देख रहे हैं कि कितना इजी है इनको पलटना, ना ये खुल रहे हैं ना ही इनकी फिलिंग निकलेगी बिल्कुल भी, और बहुत ही जल्दी से ये बनकर तैयार हो जाते हैं। तो देखिए दोनों साइड से इन पर बढ़िया सा एक कलर आ गया है और कितने अच्छे से ना ये सेट हो गए हैं। तो एक बार तो ना आप इनको ज़रूर से ट्राई करिए, मतलब आप जिसको भी खिलाएंगे ना कोई भी यकीन ही नहीं करेगा कि इसको आपने सिर्फ और सिर्फ सब्जियों से बनाकर तैयार किया है और जो सिर्फ 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाएंगे। जिसे भी आप खिलाएंगे ना वो तारीफ़ करेंगे और हर किसी के लिए ना ये एकदम नई रेसिपी होने वाली है। तो आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ सर्व करें या सॉस के साथ सर्व करें। तो मैंने तो इसे सॉस के साथ ही सर्व किया था क्योंकि इतना ज़्यादा टेस्टी नाश्ता लग रहा था ना ये, और अंदर से इतना मतलब चटपटा और तीखा था, तो इसलिए मैंने इसे सॉस के साथ ही सर्व किया। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ना मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।